हेलो गाइज वेलकम टू मैं वीडियो तो आज कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने टेलिगराम अकाउंट को डिलीट कर सकते हो तो आज इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइज टेलिगराम अकाउंट को डिलीट करने के लिए आपको निच्चे में एक off श् lawyer सेटिंग तो यहां पे सेटिंग मिलड़ाई 같이 सेटिंग करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेता आजाईगा तो निच्चे की तरफ बाब जाना है तो इससे कि तरफ भी आपको occupied और एक अपशन मिलड़ाईक टेलिघ्राम एक यूझत तो आपको Telegram FAQ पे क्लिक कर देना है, तो Telegram FAQ पे क्लिक करने के बाद, आपके सामने कुछ ऐसा पेज आजाएगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा निच्चे की तरफ आ जाना है, और एक option ढूड़ लेना है, your account तो नीचे ही आपको your account को option मिल जाएगा तो आपको your account के नीचे ही नीले color में कुछ option दिखी जाएगा तो आपको यहाँ पे 5 नमर पे एक option दिखी जाएगा delete your telegram account तो आपको यहाँ पे delete your telegram account पे क्लिक कर लेना है तो delete your telegram account पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा तो आपको यहाँ पे ऊपर ही एक पेज दिखी जाएगा How do I delete my account तो आपको इसके ज़स्ट नीचे ही नीले कदर में एक option दिखी जाएगा Deactivation page तो आपको Deactivation page पे क्लिक कर लेना है तो Deactivation page पे क्लिक करने के बाद डालने से पहले अपने देश का code डालना पड़ेगा जैसे कि हम इंडिया से हैं तो हमारे इंडिया का code है पलस 9-1 तो आपको यहाँ पे पहले पलस डालना है फिर 9-1 डालना है फिर अपना mobile number डालना है तो mobile number डालने के बाद नीचे next पे क्लिक करनेना है तो next पे क्लिक करने के बाद आपके telegram पे code जाएगा तो आपको कुछ इस तरह से करना है और telegram वाले pop-up पे क्लिक करके telegram पे चले जाना है फिर आपको यहां से back आ जाना है telegram के home page पे तो home page पे आने के बाद आपको टेलिगराम की तरफ से एक मैसेज दिख जाएगा तो आपको इस मैसेज को ओपन कर लेना है तो मैसेज ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कोड दिख जाएगा और कोड नम्मर में नहीं रहेगा यह आपको ध्यार में रखना है कोड कुछ इस तरह से होगा जैसे की ZM2GNC कुछ ऐसे आजीव तरह से रहेगा तो आपको इस कोड को यहां से कोपी कर लेना है नहीं तो कहीं पर कागज पर लिख के रख लेना है फिर आपको कुछ इस तरह से करना है और authorization वाले pop-up पर क्लिक करके इस प्रेट पर आजाना है फिर यहां पर confirmation code में वो code को डाल देना है तो code को डालने के बाद नीचे इस box में ठीक लगा देना है फिर sign in पर क्लिक कर लेना है तो sign in पर क्लिक करने के बाद नीचे में delete my account का option आजाएगा तो अब आपको अपना telegram account delete करने के लिए delete my account पे click कर देना है तो delete my account पे click करने के बाद उपर में rate color में एक option आ जाएगा yes delete my account तो आपको यहाँ पर yes delete my account पे click कर लेना है तो yes delete my account पे click करने के बाद आपका telegram account delete हो जाएगा तो अब आप अपना telegram app open करोगे तो आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले फिर मिलते हैं अगली वीडियो में